अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत के मौत के मामले को मीडिया के एक वर्ग ने उठाकर देश में ऐसा माहौल बना दिया है, मानो देश में इससे बड़ा कोई संकट ही नहीं है। देश पूरी तरह अपराध मुक्त है और हर ओर अमन चैन कायम है, जबकि हकीकत बिल्कुल उलट है। आप वही देखते हैं जो खबरिया मीडिया दिखाता है। देश का सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश आज अपराध प्रदेश में तब्दील हो चुका है, मगर दुनिया भर का ज्ञान बांटने वाले यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की आंखें बंद हैं। वे बंद आंखों से ही राज्य में बदमाशों के सफाई का राग अलाप रहे हैं। योगी जी आंखें खोलकर देखिए कि राज्य में क्या हो रहा है। राज्य में अपराध के हालात का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि खुद योगी के गृह जिले गोरखपुर में अपराधी बेखौफ हैं। रोज वहां से किसी न किसी अपराध की खबर आती रहती है, मगर यूपी की अराजकता पर मौन मीडिया का मुंह ही नहीं खुल रहा है। राज्य से कल ही तीन दिल दहलाने वाली खबरें सामने आई हैं। इनमें सीएम योगी के गृह जिले गोरखपुर में एक युवक को बेरहमी से पीटने व थूक कर चटवाने की घिनौनी वारदात है। इस घटना का तो वीडियो भी वायरल हो गया है। दूसरी घटना भी सीएम योगी के पड़ोसी जिले कुशीनगर की है। वहां एक प्रेमी युगल को चेहरे पर कालिख पोत कर चप्पलों की माला पहनाकर घुमाया गया। इसी तरह औरैया में कल एक व्यापारी को ईंट से कूच कर मार डाला गया। इससे साफ हो गया है कि योगी चाहे कितने भी दावे कर लें, पर प्रदेश में बदमाशों के हौसले बुलंद हैं और उनमें कानून व्यवस्था व पुलिस का कोई खौफ नहीं रह गया है। हाल ही में लखीमपुर में एक पूर्व विधायक, कुशीनगर में एक शिक्षक व मैनपुरी में एक हलवाई को पीट पीट कर मार डाला गया था। यूपी के योगी राज में बदमाशों की आवाज बुलंद है, इन्हें पुलिस व कानून व्यवस्था का कोई खौफ नहीं रह गया है। इसी प्रकार की बड़ी खबरों में बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।